देश फर में आज बड़े ही धूमधाम से मकसंक्रान्ती का त्योहार मना जा रहा है मकसंक्रान्ती परस्णान और दान की परंपरा रही है यूपे के प्रयागराद से लेकर उज्जैन में शिप्रा नदी तक लोगों की फिर दिखाई दी सूरे जब एक राशी से दूसरी राशी में जाते हैं तो सूरे की राशी परिवर्तन को संक्रान्ती कहते हैं मकसंक्रान्ती का ये त्योहार अंधकार से रोश्णी की तरफ जाने वाला त्योहार मना जाता है पुराणों में मकर संक्रांती को देवताओं का दिन बता आ गया है मकर संक्रांती से मांगलिक कारियों की शुरुवात हो जाती है यू कहें कि मकर संक्रांती के साथ ही वो सब ही शुप काम शुरू हो गए जो खरमास की बज़े से रुख गए थे मकर संग्परांती का ये तिहार अंधकार से रोशनी की और जाने वला तिहार माना जाता है पुराणों में मकर संग्परांती को देवताओं का दिन बता आ गया है धार्मिक मानिता है कि मकर संक्रांती पर सूरी के आराधना के साथ सूरी और शनी से जुड़ी वस्वों का दान करने से जीवन में खोशहा लियाती है देश भर में आज मकर संक्रांती का पर धूम धाम सना आ जा रहा है गुज्रात और आजिस्थान की शेहरों में मकसंक्रांती परफ पर शनिवार सुभे से ही पतंग बाजी का दौर शुरू हो गया इस दरान के इंद्र ग्रीमंत्री अमिच्चा से लेकर गुज्रात के सीम वुपेंद्र पटेल तक पेंच लडाते देखे गए गुज्रात के एहंदबाद में ग्रीमंत्री अमिच्चा पतंग उडाते नजर आए जहां अमिच्चा का ये अंदाज देखते ही बन रहा था ग्रीमंत्री शा, बेजल पूर और घाट लोधिया विधान सभाक शेत्र में आयोजित उत्तरायन पतंग महाँच्चब में शामिल हुए थे इस दोरान वो एक मजह हुई खिलाडी की तरहें ग्रीमंत्री ने पतंग उडाई पतंग बाजी के दारान अमिच्चा की पत्नी भी उनके साथ रही इससे पहले अमिच्चा ने स्वी जगनात मंदिर में जाकर पूजा अर्चना की और भगवान का आशिवाद दिया वहीं कुजात के सीम वो पेंदर पटेल ने भी एहमदबाद के दरियापुर में आरजित पतंग उच्चव में हिस्सा लेकर पतंग उडारा गंगा विलास क्रूज काशी से चल कर गाजीपूर पहुँचा तो डीम ने माला पहना कर किया सेलानियों का स्वागत भवे स्वागत और सुरक्षा विवस्था देखकर सेलानी धी गदगद हो गए गाजीपूर में सेलानियों ने ए रिक्षा की सावारी का लुथ उठाया गंगा क्रूज विलास के टोरिस्ट लाट कॉन वॉलिस मगबरे पर भी गए यही नहीं स्थानी धोबिया और प्रयागराज की घडियां मृत्य संगीत का भी सेलानियों ने लुथ लिया डिब्रुगर जाने वाले और गंगा की लहरों पर दोरने वाले भवे गंगा विलास क्रूज शुकरवर देराथ गाज़ीपur के जमानिया गंगागार पर पहुंच गया था क्रूज के विदेशी सहलानीयों का पहले से स्वागत की पूरी तयारी कर रखी थी डियम गाज़ीपur आरेका अखहरी ने इसकी तयारी करबा रखी थी डियम ने स्थानी लोगों और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ शेहनाई की धुन और फूल मालाओं से स्वागत कर सेलानियों कुन की च्छा के मताबिक पुलिस पल और एम्बुलेंस रक्षा के साथ साथ यी रिक्षा के काफिले में गाजीपुर के लॉट कॉंड वालिस बगबरे पख्रमाने के लिए लजाय गया राजस्तान के जालावार में गोवन्षों के लिए एक अनोखी पहल की गई जालावार जिले की शुर्प्रिश्न गौशाला ने मकसंक्त्रांती के मौके पर गौशाला के 1100 गोवन्षों के लिए 56 भोग का आयोजन किया 56 भोग में 21 तरहें की वियंजन के साथ फल, सूखे मेवे, तेल, चूरी, तिल का इस्सेमाल किया जाता है 56 भोग का रिक्रम के लिए श्रीकृष्ण गौशाला को खास तरहें से सजा आ गया 56 भोग के खास आयोजन के लिए पिछले तीन दिन से श्रीकृष्ण गौशाला में कारीगर जुटे हुए थे श्रीकृष्ण गौशाला की इस अनोखी पहल को देखने के लिए आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों की भूर लगी रही गौवंश के ने 56 भोग का ये कारीकरम खोतु हलका विशे बना हुआ है